हाय गाइस, मैं हूं अजय कंबोज और आज हम बात करेंगे कि अगर आप pharmaceutical सेक्टर में डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस शुरू करना चाहते हैं तो आप कैसे कर सकते हैं, कैसे आप wholesale और डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस pharmaceutical सेक्टर में शुरू कर सकते हैं। जो जो टॉपिक हम इसमें कवर करने जा रहे हैं उसमें लाइसेंसेज और रजिस्ट्रेशन क्या क्या रिक्वायर्ड होगा आपको, किसी भी pharmaceutical company की डिस्ट्रीब्यूशन लेने का क्या तरीका होता है, चाहे वो जेनरिक मेडिसिन में डील करती है, Branded मेडिसिन में करती है, फ्रेंचाइजी मेडिसिन में करती है, ओवर द काउंटर मेडिसिन में करती है, और भी डिस्ट्रीब्यूशन सर्जिकल वगैरह की जो डिस्ट्रीब्यूशन है वो कैसे ले सकते हैं उसके बारे में बात करेंगे। wholesale ड्रग लाइसेंस का जो प्रोसीजर होगा वो कैसे रहेगा, कहाँ से आपको लाइसेंस मिलेगा, क्या रिक्वायरमेंट रहेगी, क्या Documents पड़ेंगे, उनके बारे में डिस्कस करेंगे। pharmaceutical सेक्टर एक रेगुलेटेड सेक्टर है, ये drug and cosmetic act and rule के अंतर्गत रेगुलेट होता है। यहाँ पे manufacturing, marketing, distribution, retailing, dispensing सब के सब ही रेगुलेटेड होते हैं। अगर आप किसी भी तरह की एक्टिविटी करना चाहते हैं pharmaceutical सेक्टर में तो आपको एक लाइसेंस की ज़रूरत होगी। उस लाइसेंस के बिना आप कोई भी कमर्शियल एक्टिविटी नहीं करते कर सकते pharmaceutical सेक्टर में। तो हम यहाँ पे वही डिस्कस करेंगे कि अगर आपको डिस्ट्रीब्यूशन करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा। pharmaceutical डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस शुरू करने के लिए आपको या तो एक आपके पास किसी pharmaceutical company की फ्रेंचाइजी या डिस्ट्रीब्यूशन होनी चाहिए। उसके अलावा आपको wholesale ड्रग लाइसेंस की ज़रूरत पड़ेगी, जीएसटी नंबर की ज़रूरत पड़ेगी। जीएसटी नंबर वैसे तो टर्नओवर बेस होता है, लेकिन अगर आप डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस में हैं, wholesale बिजनेस में, stockist बिजनेस में हैं, तो जीएसटी नंबर आपके लिए इसेंशियल हो जाता है, क्योंकि आप, आप बाहर स्टेट से मेडिसिन मंगाते हैं और उसको आगे सप्लाई करते हैं, तो अगर आपके पास जीएसटी नंबर होगा तो आपको टैक्स बेनिफिट उसमें मिलेंगे। तो जीएसटी नंबर भी आप लेके चलेंगे तो ज़्यादा बेटर है। और अगर आप pharma के साथ साथ फूड सप्लीमेंट में भी काम कर रहे हैं तो आपको F S S I A I licence की भी ज़रूरत पड़ेगी, वो भी आपको लेना कंपलसरी हो जाएगा। pharmaceutical डिस्ट्रीब्यूशन के लिए आपको किसी न किसी कंपनी की डिस्ट्रीब्यूशन होना आपके लिए बहुत ज़रूरी है, क्योंकि जब तक आपके पास किसी कंपनी की डीलरशिप नहीं होगी, डिस्ट्रीब्यूशनशिप नहीं होगी, तब तक आप डिस्ट्रीब्यूशन का काम नहीं कर सकते। आप किसी एक कंपनी की डिस्ट्रीब्यूशन ले सकते हैं या एक से ज़्यादा की कंपनी की रजिस्ट्रे डिस्ट्रीब्यूशन ले सकते हैं, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप फ्रेंचाइजी एक कंपनी की भी रख सकते हैं, ज़्यादा की भी रख सकते हैं, वो कोई इशू वाली बात नहीं है। आपको pharma में डिस्ट्रीब्यूशन लेने से पहले किसी भी कंपनी की ये चूज करना बहुत ज़रूरी है कि आप किस तरह की मार्केटिंग टाइप की डिस्ट्रीब्यूशन में इन्वॉल्व होना चाहते हैं। आप Branded मेडिसिन की डिस्ट्रीब्यूशन करना चाहते हैं, आप जेनरिक ड्रग्स की करना चाहते हैं, आप ओटीसी की करना चाहते हैं, आप फ्रेंचाइजी लेना चाहते हैं किसी की, या फिर आप हॉस्पिटल्स वगैरह को सप्लाई करना चाहते हैं। जिस भी तरह की डिस्ट्रीब्यूशन आप लेना चाहते हैं उसी के हिसाब से आप pharmaceutical कंपनियों से कांटेक्ट कर सकते हैं। अगर आपको ब्रांडेड की चाहिए तो आप उसी तरह pharmaceutical कंपनियों से कांटेक्ट करोगे जो उन चीज़ों में डील करती है। जेनरिक में आपको अलग तरह से डील करना पड़ेगा, ओटीसी फ्रेंचाइजी के लिए आपको अलग कंपनियों से कांटेक्ट करना पड़ेगा। अगर हम ब्रांडेड ड्रग मेडिसिन की बात करते हैं तो उनकी डिस्ट्रीब्यूशन, क्योंकि जितनी भी एमएनसी कंपनी होती है उनका ऑलरेडी कोई ना कोई डिस्ट्रीब्यूटर, stockist या होलसेलर हर डिस्ट्रिक्ट में होता ही है।
लेकिन अगर वो किसी और डिस्ट्रीब्यूटर को भी अपॉइंट करना चाह अपॉइंट करना चाहती है अपना डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क, या जो उनका ऑलरेडी डिस्ट्रीब्यूटर चल रहा है उसको चेंज करना चाहती है, तो आपको किसी एमएनसी कंपनी की भी डिस्ट्रीब्यूशन मिल सकती है। और अगर दूसरी कंपनीज है कि जिन कंपनीज का आपके एरिया में डिस्ट्रीब्यूटर नहीं है, अगर उनकी डिस्ट्रीब्यूशन चाहिए तो जनरली क्या होता है कि ब्रांडेड मेडिसिन में जो उनका फील्ड स्टाफ होता है वो काफ़ी रिस्पॉन्सिबल होता है डिस्ट्रीब्यूटर अपॉइंट करने के लिए, क्योंकि उन्हीं को सेल करनी होती है, तो कंपनी ज़्यादा बीच में कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं करती, उनकी जो रिकमेंडेशन है उसको मान लेती है, क्योंकि सेल तो उनके जो डिसीजन है उनको काफ़ी मायने देती है। उसके अलावा आप डायरेक्टली कंपनी से भी कांटेक्ट कर सकते हैं, जो उनकी वेबसाइट पे कांटेक्ट नंबर है या कांटेक्ट फॉर्म है, या जो कंपनी का सी एंड एफ है उससे भी आप डायरेक्टली कांटेक्ट कर सकते हैं डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। वो भी अगर आपको रिकमेंड करता है और कंपनी आपको अपॉइंट कर देती है उनकी रिकमेंडेशन पे भी, तो कहीं में हो सकता है। ये डिपेंड करता है कंपनी की पॉलिसी पे कि कंपनी नया डिस्ट्रीब्यूटर अपॉइंट करना चाहती है या नहीं करना चाहती है। इस तरह आप ब्रांडेड जो मेडिसिन है उसकी डिस्ट्रीब्यूशन हासिल कर सकते हो, लेकिन फिर भी वो कंपनी की पॉलिसी पर डिपेंड करता है आपके एरिया में उनका डिस्ट्रीब्यूटर है या नहीं है, वो एक्सपेंड करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं, वो अपने पुराने डिस्ट्रीब्यूटर को चेंज करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं। तो कहीं फैक्टर है जिन पे ये डिपेंड करेगा आपको किसी कंपनी की डिस्ट्रीब्यूशन मिल सकती है या नहीं मिल सकती है। अगर हम generic medicine distribution की बात करें तो वहाँ भी फील्ड स्टाफ जो उनका सेल्स स्टाफ होता है वो काफ़ी इंपॉर्टेंस होती है उसकी। लेकिन जेनरिक मेडिसिन में थोड़ी सी अलग पॉसिबिलिटी भी होती है कि कंपनी के अगर आप कंपनी से डायरेक्टली कांटेक्ट भी करते हैं या फिर उनके सी एंड एफ से कांटेक्ट करते हैं तो ज़्यादा चांसेज है कि आपको उनकी डिस्ट्रीब्यूशन मिल जाती है, क्योंकि अगर कंपनी के मोनोपोली राइट्स पे नहीं काम करती, वो एक एरिया में एक से ज़्यादा डिस्ट्रीब्यूटर को अपने प्रोडक्ट दे सकती है तो फिर वो दे देती है। जेनरिक मेडिसिन में इतना ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं होता डिस्ट्रीब्यूशन का। तो वो भी बेसिकली अगर कंपनी की पॉलिसी है मोनोपोली राइट्स की तो उसको छोड़ के आपको ईजिली मिल सकती है। बात यह है कि आपको कई कंपनियों से कांटेक्ट करना पड़ेगा जिसकी भी आपके एरिया में अगर वैकेंट होगी या वो आ, आगे और भी डिस्ट्रीब्यूटर अपॉइंट करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं, तो ये भी कई फैक्टर्स पे डिपेंड करेगा। तो आपको ट्राई करनी है, कई आपको काफ़ी कंपनियों से कांटेक्ट करना पड़ेगा डिस्ट्रीब्यूशन के लिए। अगर हम फ्रेंचाइजी मेडिसिन डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं तो franchise medicine strictly monopoly basis पे होता है। अगर आपके एरिया में उनका डिस्ट्रीब्यूटर है पहले तो आपको वहाँ की डिस्ट्रीब्यूशन मिलना बहुत मुश्किल हो जाएगा। अगर आपके एरिया में उनका डिस्ट्रीब्यूटर नहीं है तो उनकी डिस्ट्रीब्यूशन मिलना आपको काफ़ी ईजिली हो जाएगा। बहुत सारी pharma फ्रेंचाइजी कंपनीज है, उनके लिए आपको ज़्यादा मेहनत की ज़रूरत नहीं होती। आप या तो बी टू बी पोर्टल्स पे जाके अपनी कॉन्टैक्ट डिटेल डाल सकते हो, या नेट पे अगर सर्च इंजन पे गूगल वगैरह पे भी अगर आप सर्च करोगे तो बहुत सारी कंपनीज की लिस्ट आ जाएगी, वहाँ से आप उनको कॉन्टैक्ट कर लेंगे तो वो डायरेक्टली ही आपसे कॉन्टैक्ट करते रहेंगे।
तो वो उसका आपको इतना ज़्यादा मुश्किल नहीं होगा। फ्रेंचाइजी कंपनी की डिस्ट्रीब्यूशन आपको आसानी से मिल सकती है, बस उनका जो डिस्ट्रीब्यूटर हो वो आपके एरिया में ना हो। अगर हम ओटीसी मेडिसिन की बात करते हैं तो उसमें भी सेम वही पैटर्न यूज होता है जो Branded मेडिसिन की डिस्ट्रीब्यूशन में या जेनरिक मेडिसिन की डिस्ट्रीब्यूशन में होता है, जो हमने अभी डिस्कस किया था। इसके अलावा अगर आपके पास wholesale ड्रग लाइसेंस है तो आप सर्जिकल प्रोडक्ट की डिस्ट्रीब्यूशन भी कर सकते हो, मेडिकल डिवाइस की डिस्ट्रीब्यूशन भी कर सकते हो, और आप एपीआई या बल्क ड्रग्स की जो रॉ मटेरियल्स है pharma से रिलेटेड उसकी उसकी डिस्ट्रीब्यूशन भी कर सकते हो। उससे रिलेटेड कंपनियों से आप कांटेक्ट करके उनकी डिस्ट्रीब्यूशन हासिल करके तो आप मेडिकल डिवाइस, सर्जिकल प्रोडक्ट या बल्क ड्रग की डिस्ट्रीब्यूशन भी कर सकते हैं। आप बात करते हैं wholesale ड्रग लाइसेंस की। Wholesale drug licence generally district जो ड्रग लाइसेंसिंग अथॉरिटी होती है, मेनली जो डिस्ट्रिक्ट ड्रग लाइसेंसिंग अथॉरिटी होती है उसका काम ड्रग इंस्पेक्टर के पास होता है, जो भी आपके डिस्ट्रिक्ट का होगा, वो जो आपके डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर वहाँ पे उनका ऑफिस होता है, यहीं से wholesale ड्रग लाइसेंस इशू किया जाता है। तो आप वहाँ पे विजिट करके wholesale के लिए अपने ड्रग लाइसेंस को अप्लाई कर सकते हैं। अगर wholesale ड्रग के लिए रिक्वायरमेंट की बात करते हैं तो कम से कम आपके पास जो शॉप है, जो परमिसेज है, उसका जो एरिया है वो कम से कम 10 स्क्वायर मीटर होना चाहिए और वो एक प्रॉपर एरिया होना चाहिए, सीमेंटेड वॉल्स होनी चाहिए, कंक्रीट रूफ होना चाहिए, फ्लोर होना चाहिए। मतलब एक वो सारे जो ड्रग लाइसेंसिंग अथॉरिटी चेक करती है वो पूरी कंप्लीट देखती है कि आपकी हाइजीनिक कंडीशन में आप काम करोगे या नहीं, उसके हिसाब से ही आपको लाइसेंस दिया जाता है। इसके अलावा आपको एक रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट की ज़रूरत पड़ेगी या ईपी एक एक्सपीरियंस पर्सन की ज़रूरत पड़ेगी। या तो आप खुद हो सकते हो या आपका पार्टनर हो सकता है, या अगर रजिस्टर्ड फर्म है तो कोई डायरेक्टर हो सकता है। अगर इनमें से कोई नहीं है तो आप किसी ऐसे एम्प्लॉय को हायर कर सकते हो जो इस रिक्वायरमेंट को पूरा करता हो। रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट की क्वालिफिकेशन तो उसका एटलीस्ट उसके बाद डिप्लोमा इन फार्मेसी या ग्रेजुएशन इन फार्मेसी होना चाहिए और वो रजिस्टर्ड होना चाहिए स्टेट फार्मेसी काउंसिल से। इसके अलावा अगर हम एक्सपीरियंस पर्सन की बात करते हैं, मिनिमम उसकी ग्रेजुएशन होनी चाहिए और कम से कम उसको एक साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए किसी भी pharmaceutical लाइसेंस डिस्ट्रीब्यूशन फर्म पे, उसके बाद ही वो एलिजिबल होता है। अब डॉक्यूमेंट की बात करते हैं कि आपको कौन कौन से डॉक्यूमेंट या फॉर्मेलिटीज कंप्लीट करनी पड़ेगी wholesale ड्रग लाइसेंस की। आपको एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना पड़ेगा जिसमें आपको सारी डिटेल देनी पड़ेगी और जो भी प्रिस्क्राइब्ड फीस होगी वो जमा करानी पड़ेगी। अगर फार्मासिस्ट या ईपी से रिलेटेड डॉक्यूमेंट की बात करते हैं तो आपको फार्मासिस्ट रजिस्ट्रेशन कॉपी साथ में लगेगी या ईपी से रिलेटेड डॉक्यूमेंट साथ में लगेंगे। फार्मासिस्ट या ईपी है जो आपका एक्सपीरियंस पर्सन है उसका एड्रेस प्रूफ की कॉपी लगेगी साथ में, अपॉइंटमेंट लेटर लगेगा। अगर आप में से या आपके पार्टनर में से कोई नहीं है, आप किसी पर्सन को हायर करते हैं इस क्वालिफिकेशन के लिए तो उसका अपॉइंटमेंट में लगेगा, उनके डेट ऑफ बर्थ का प्रूफ साथ में लगेगा, एफिडेविट लगेंगे साथ में और जो उनकी एकेडमिक क्वालिफिकेशन है उसके सर्टिफिकेट साथ में लगेंगे। इसके अलावा जो आपका ईपी है, अगर in case of EP, pharmacist के केस में तो नहीं, ईपी के केस में एक्सपीरियंस वो दिखा रहा है तो उसकी सैलरी स्टेटमेंट या एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट साथ में लगेगा।
अगर हम पार्टनर या प्रोप्राइटरशिप के बारे में बात करते हैं, फर्म के बारे में बात करते हैं, उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट की बात करते हैं, तो जो भी आपका कंस्टिट्यूशन ऑफ फर्म होगा या लिस्ट के डायरेक्टर्स होगी या पार्टनर्स होगी, वो सारे साथ में लगेंगे। जो एड्रेस प्रूफ होंगे प्रोप्राइटर का, पार्टनर का या डायरेक्टर का, वो साथ में लगेगा। एफिडेविट लगेंगे उन सब के साथ में। उसके अलावा जो आपकी परमिसेज है उसका जो ब्लू प्रिंट है, उसका जो लेआउट साथ में लगेगा। और जो अपने परमिसेज है और आपकी खुद की है या रेंटेड है, उससे रिलेटेड डॉक्यूमेंट लगेंगे। अगर आपकी खुद की है तो रजिस्ट्रेशन कॉपी लगेगी साथ में, अगर रेंटेड है तो रेंट एग्रीमेंट साथ में लगेगा। इसके अलावा आपको रेफ्रिजरेटर का पर्सी की रिक्वायरमेंट है तो उससे रिलेटेड आपके डॉक्यूमेंट साथ में लगेंगे। उसके अलावा जो आपकी परमिसेज है वो उसमें कंप्लीट स्पेस होना चाहिए कि ग्लास डोर्स के लिए, रैक्स के लिए, पैलेट्स के लिए, रेफ्रिजरेटर रखने के लिए, मतलब कंप्लीट जो मिनिमम रिक्वायरमेंट के लिए हमने बात की थी कि टेन स्क्वायर मीटर का एरिया होना चाहिए। उसके अलावा भी उसमें कंप्लीट स्टोरेज फैसिलिटी होनी चाहिए। Wholesale ड्रग लाइसेंस के अलावा आप जीएसटी नंबर या एफएसएसएआई लाइसेंस को भी अप्लाई कर सकते हैं। जो जीएसटी नंबर है कोई भी सीए या अकाउंटेंट आपके लिए अप्लाई कर देगा, उसमें भी जनरली इन्हीं Documents की जरूरत पड़ेगी, इनसे थोड़े कम ही Documents की जरूरत पड़ेगी। जो F S S I A number है उसको आप ऑनलाइन जाके भी कर सकते हैं या किसी और एजेंसी के थ्रू कर सकते हो जो इन चीज़ों में कंसल्टेंसी देती है। जो जो स्टेप pharmaceutical distribution बिज़नेस के लिए इन्वॉल्व होंगे उसमें सबसे पहले तो एक बिज़नेस प्लान बनाइए कि आपको किस तरह की डिस्ट्रीब्यूशन करनी है। आपको जेनरिक करनी है, ब्रांडेड करनी है, पीसीडी करनी है या ओटीसी ड्रग की करनी है। उसी के हिसाब से आप एक प्लान तैयार करिए कि आपको किन बंदों पे ज़्यादा कंसंट्रेट करना है। अगर ब्रांडेड कर रहे हैं तो उसी के हिसाब से आपको प्रिपेयर करना पड़ेगा। जेनरिक में उसी हिसाब से आपको अपना डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क तैयार करना पड़ेगा। पीसीडी फ्रेंचाइजी में उसी हिसाब से उसको कॉल करने के लिए उनको मार्केटिंग करने की स्ट्रेटजी तैयार करनी पड़ेगी। तो उस हिसाब से आप अपना एक बिजनेस प्लान प्रिपेयर करिए। आप एक फर्म बना लीजिए। अगर आपको पार्टनरशिप फर्म बनानी है या रजिस्टर्ड फर्म करनी है, उसी हिसाब से आप अपनी फर्म को गेटअप दे सकते हो। सभी डॉक्यूमेंटों को आप तैयार कर लीजिए जो अभी हमने डिस्कस किए थे, उनसे रिलेटेड रिक्वायरमेंट्स आप पूरी कर लीजिए। सभी Documents और रिक्वायरमेंट को पूरा करने के बाद आप wholesale ड्रग लाइसेंस के लिए अप्लाई कर दीजिए, जीएसटी नंबर के लिए अप्लाई कर दीजिए। अगर आप फूड सप्लीमेंट में भी काम कर रहे हैं तो F F S S A I licence के लिए भी अप्लाई कर दीजिए। आप एक pharmaceutical company की डिस्ट्रीब्यूशन लेके काम शुरू कर सकते हैं, किसी एक की भी ले सकते हो, उससे ज़्यादा भी डिस्ट्रीब्यूशन आप ले सकते हो। डिस्ट्रीब्यूशन बिजनेस में जो सबसे मेन इंपॉर्टेंट होती है वो आपका चैनल होता है। आपको डिस्ट्रीब्यूशन चैनल कितना स्ट्रॉन्ग है आपका, आपको केमिस्ट की कितनी नॉलेज है, आपके एरिया में जितने रिटेल काउंटर्स है फार्मेसी के उनकी कितनी नॉलेज है, कौन पेमेंट में अच्छा है कौन पेमेंट में अच्छा नहीं है। तो उसी हिसाब से अगर आपको कंप्लीट नॉलेज है उसके हिसाब से आप अपना एक स्ट्रॉन्ग बिजनेस का जो डिस्ट्रीब्यूशन चैनल है वो एस्टेब्लिश करिए। तो इस तरह आप किसी भी pharmaceutical प्रोडक्ट की डिस्ट्रीब्यूशन को शुरू कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी। Thanks for watching.